इससे पिछले मॉड्यूल में मैंने आपसे गुजारिश की थी कि हमने कंस्ट्रक्ट और वेरिएबल का कॉन्सेप्ट आपस में कैसे लिंक्ड है और टूल डेवलपमेंट से इसका क्या ताल्लुक है, इस पे बात की। अब जो मैंने वेरिएबल्स डिफाइन कर लिए, उनके इंडिकेटर्स आइडेंटिफाई कर लिए, तो अब साफ जाहिर है कि उन इंडिकेटर्स के अगेंस्ट मैं डाटा कलेक्ट करूँगा और वो डाटा बाद में सब कंस्ट्रक्ट वाइज आके उनको कलेक्ट करके मुझे कंस्ट्रक्ट को समझने में हेल्प आउट करता है। तो यहाँ मैं नेचर ऑफ डाटा के बारे में गुफ्तगू करता हूँ कि वेरिएबल्स के निकाले हुए इंडिकेटर्स जो हैं, उन इंडिकेटर्स के अगेंस्ट हमें किस किस तरह का डाटा कलेक्ट हम कर सकते हैं या उस डाटे से हम आगे क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके कलेक्ट करने के तरीके कौन से होते हैं। डेटा बुनियादी तौर पे किस चीज़ को कहेंगे आप? यानी आप अपने आइडेंटिफाइड वेरिएबल्स के अगेंस्ट या हर वेरिएबल के इंडिकेटर के अगेंस्ट आप कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, कुछ फैक्ट्स गैदर करते हैं, कुछ स्टैटिस्टिक्स के वैल्यूज़ हैं, कुछ ऑब्जर्वेशंस हैं जो आप वहाँ से कलेक्ट करते हैं। और इनको कलेक्ट करने के तरीके जनरली क्या होते हैं? आप एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ में एक्सपेरिमेंट के ज़रिए करते हैं, सर्वेज़ के ज़रिए करते हैं, सर्वेज या ऑब्जर्वेशंस के ज़रिए करते हैं, इन्वेंट्रीज़ के ज़रिए से करते हैं, चेक लिस्ट के ज़रिए से कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ तरीके आप, मुख्तलिफ़ टूल्स इस्तेमाल करते हैं आप डाटा गैदर करने के लिए। और वो इंडिकेटर जो आपने वेरिएबल में से ड्रॉ किए होते हैं, उनमें से हर इंडिकेटर को उसके रेलेवेंट क्वेश्चन में कन्वर्ट करते हैं और फिर उस क्वेश्चंस के अगेंस्ट आप लोगों से डाटा कलेक्ट कर लेते हैं या किसी डेटाबेस से डाटा फेच कर लेते हैं। और वो डाटा फिर आपके पास, जैसे जैसे पिछली स्लाइड में मैंने कहा कि वो आपके पास नंबर्स की शक्ल में आ सकता है, कोड्स की शक्ल में आ सकता है, टेक्स्ट की शक्ल में आ सकता है या मल्टीपल फॉर्म्स में आ सकता है, इनमें से किसी कम्बिनेशन में आ सकता है। सो डेटा बेसिकली इंफॉर्मेशन है जो आप उन इंडिकेटर्स के अगेंस्ट लेते हैं। लेने के तरीक़ों में आपके पास एक्सपेरिमेंट है, सर्वे है, ऑब्जर्वेशन है, चेक लिस्ट है, इन्वेंट्री है, बहुत से तरीके। और जो डाटा उससे आता है, उससे जो इस इस तरह के टूल से जो डाटा जनरेट होगा वो डाटा या न्यूमेरिकल शक्ल में होगा या टेक्स्ट की शक्ल में होगा या इनमें इनके कम्बिनेशन की सूरत में होगा। फिर उस डेटे को आगे मैं ऑर्गेनाइज करके एनालाइज करने के तरीके बताता हूँ। उस डेटे को एनालाइज करने का मतलब क्या है कि उस उसके एनालिसिस से मुझे इंसाइट मिलती है, वे फॉरवर्ड मिलता है कि मैं जिस प्रॉब्लम को एड्रेस करने के लिए इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा था, इस इंफॉर्मेशन को किस तरीके से मैं प्रोसेस करूं कि मुझे अपने प्रॉब्लम के अगेंस्ट डाटा मिल जाए। इसका मतलब देखिए इम्पोर्टेंस क्या है कि अगर आपका टूल उन रेलेवेंट इंडिकेटर्स पे बेस नहीं करता जिनसे उन सब कंस्ट्रक्ट्स की, की इंफॉर्मेशन मिलनी है, और फिर उन तमाम सब कंस्ट्रक्ट्स ने मिल के आपको एक कंस्ट्रक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। अगर आपके इंडिकेटर्स दुरुस्त नहीं होंगे तो आपका पिछला सारा प्रोसेस ख़राब हो जाएगा। आपकी मेहनत से बना हुआ टूल भी आपको वो इन्फॉर्मेशन नहीं देगा जिससे आप उस कंस्ट्रक्ट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन हैंडल कर सकें। तो डाटा जो है बुनियादी तौर पे कलेक्ट करने से पहले ये तमाम प्रिकॉशंस जो मैंने आपके सामने रखी, इनको आप जहन में रखते हुए इंस्ट्रूमेंट डेवलप करेंगे। और इसके बाद दूसरी साइड इस डेटे की जो बहुत इंपॉर्टेंट है और ऑफन हम इग्नोर करते हैं अक्सर औक़ात, वो डेटे की एथिकल साइड है, डाटा हैंडलिंग की एथिकल साइड है कि जब मैं डाटा कलेक्ट करता हूँ लोगों से तो उसको मैंने सिक्योर कैसे करना है, उसके मिसयूज़ को मैंने अवॉइड कैसे करना है, उस डेटे का कौन कौन सा लेजिटिमेट इस्तेमाल है जो मैं कर सकता हूँ और कौन सी चीज़ें हैं जो मुझे नहीं करनी चाहिए और मैं ना करूँ। अच्छा, ये सिर्फ मेरी नीयत पे नहीं रहना चाहिए। मैं डाटा कलेक्ट करता हूँ तो वो सिस्टम ऐसा हो जिसमें से डाटे की लीकेज, डाटे का मिसयूज़, लोगों को पर्सनल हार्म उस डाटे के मुकाबले में या पर्सनल एडवांटेज उस डाटे के, के की बुनियाद पे नहीं मिल सकेगा। इस बात को इंश्योर करना जो है ये डाटा एथिक्स में में आता है और इसको भी आपने टूल बनाते वक्त सिस्टम डेवलप करना होता है जिसमें डाटे की कॉन्फिडेंशियलिटी, डाटे की से हासिल की हुई इंफॉर्मेशन का जायज़ इस्तेमाल, इन बातों को आप इंश्योर करते हैं। तो सीक्वेंस में अगर आप चलिए तो देखें, मैं इसको वाइंड अप करता हूँ ये कहते हुए कि पहले कंस्ट्रक्ट था, कंस्ट्रक्ट हिडन होता है, एब्स्ट्रैक्ट होता है, लेटेंट होता है, कोई भी लफ्ज़ आप कह लें। उस एब्स्ट्रैक्ट चीज़ को मैं सब कंस्ट्रक्ट यानी वेरिएबल्स में डिवाइड करता हूँ और वो वेरिएबल्स जो हैं वो अपनी नेचर में एब्स्ट्रैक्ट नहीं होने चाहिए बल्कि कंक्रीट होने चाहिए, और उन वेरिएबल्स को फिर मैं इंडिकेटर्स में कन्वर्ट करता हूँ, उन इंडिकेटर्स से मैं फिर टूल बनाता हूँ और उस टूल के ज़रिए से मैं डाटा जनरेट करता हूँ और उस डाटे का एनालिसिस मुझे वापस इन्हीं स्टेप से गुजरते हुए उस कंस्ट्रक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देता है। इस सीक्वेंस की एक्यूरेसी की इंपॉर्टेंस आपको यहाँ से समझ आ गई होगी कि ये सीक्वेंस कितना अहम है और कितने दुरुस्त तरीके से होना चाहिए, क्यों कि सबसे मेन काम डाटे की एक्यूरेसी है। डाटा एक्यूरेट होगा तो आपका पीछे वाला सारा सिस्टम जो है वो दुरुस्त चलेगा, वरना सारी एफर्ट जो है वो ज़ाया हो जाती है।